ओम सरस्वत्यय नमू नम, ओम वर्प्रदाय नमू नम, ओम महाभद्राय नमू नम, ओम महामायाय नमू नम, प्रेम से बोले सरस्वती माता की जै, भक्तो सरस्वती मा ज्यान की देवी है, इन्हें साहित्य कला और स्वर की अधिस्थात्रे देवी माना जाता है, शुक्रवार को अन्य शक्ति स्वरूपों के साथ मा सरस्वती की भी पूजा अर्चना की जाती है, कहते हैं स्वयम विश्णु अव्दार श्रीकृष्ण जी ने सर्वरपथम मा सरस्वती की पूजार चना की थी इनकी उपासना करने से काली दास जैसे मुर्ख भी विद्वान बन गर माग शुखल पंजमी यानी वसंत पंजमी को इनकी विशेश रूप से पूजन की परंपरा है भक्तो मा सरस्वती की अनेक प्रचलित कथाएं हैं जिन में से कुछ पावन कथाओं को आज हम प्रस्तुत करेंगे इन कथाओं की श्रवन से असीम सुख वशांती की अनुभूती होती है तो आईए भक्तो सुनते हैं मा सरस्वती की कुछ प्रसध कथाएं करते वंदन पथम पोजे की जो है गोरी पुत्र गणेश सिधी विनायक हम भतो पर लखना अपनी के पाविशेश फिर सरस्वती का घर के वंदन करते हैं हम वही मामंडन क्यान के देवे सिर की सरता तूली मावर तूली परीता मा का आसन है हन्सानन निरंजना मा है चतुरानन जो भी करता मा का भ्यान उसको मिलता विध्यानाएं सरस्वती मा की कथाएं उन में से हम कुछ को सुनाएं सुनना भक्तो ध्यान लगाकर हम से बाहिने सब पिक्रपाकर भक्तो श्रिष्टी के प्रारंभिक काल में भग्वान विष्णू की आग्या से ब्रम्हा जी ने मनुष्य, पशू, पक्षी, पेर बौधे, पहाड, नदी जड़ने आदी समस्त चराचर जगत की रचना की परंदु वह अपनी सर्जना से संतुष्ट नहीं थे तब उन्होंने श्री हरी की आग्या पाकर अपने कमंडल से थोड़ा सा जल हाथ में लेकर प्रित्वी पर छिड़क दिया जिससे प्रित्वी कमपित होने लगी और एक अध्भुच शक्ती स्वरूपा चतुर्भुजी सुन्दर मनमोहक स्त्रे प्रकट हुई जिसके एक हाथ में वीना एवं दूसरा हाथ वर मुद्रा में था वही अन्य दोनों हाथों में पुस्तत वह माला थी जब स्तेवी ने वीना का मधोर नाद गिया तो संसार के समस्त जी जन्तुओं को वाने प्राप्थ होई जब शीदेश्न की आग्या पाया तब ब्रह्मानी शुष्टी बनाया नदी जड़ने और पेड़ पहाद शुष्टिया है भराशिणार पर यह धराधिन बिलकुल नेज़ तब ब्रह्मानी रचा नारे लड़ शुष्टी रच के प्रम पचताएं यह शुष्टी उन्त जड़ा नभाएं सब कुछ शान्त वसूना लागी अब क्या करें बुस से आगी तब प्रम्हाने जला पुलेकर छेड़ दिया है सुक्त धरापर प्रकट हुई नारी एक संदर हस्ते वी नादु जम द्रावत छेड़ा है दिना का जोतान निलार सब को धनी का ग्यान भक्तो ब्रम्हाजी अपनी कृती से बहुत प्रसंद हुए और उनकी बनाई गई शृष्टी में जान आ गई पंची चहचहाने लगे कल्रप करने लगे नदिया जड़ने कलकल करने लगे समस्त जीवों में वानी का संचार हो गया पूरी पृत्वी मानों मुस्कुराने ल भक्तो ब्रम्हाजी उनकी स्तुती से अत्यांत प्रसंद हुए और उन्हें सत्य लोक में परंपरित गया इस प्रकार भक्तो मा सरस्वती का आविर्भाव हुआ ब्रम्हु विद्या एवं रित्यसंदीच शेत्र के अधिस्ठाता के रूप में नतराज शिव एवं सरस्वत दोनों को माना जाता है इसी कारण दुर्गा सब्त शती की मूलती रहस्ते में दोनों को एक प्रकृति का कहा गया है अतह माता सरस्वती के अन्य नामों में इन्हें शिवा नूजा अर्थात शिव की छोटी बहन कहकर भी संबोदित किया गया है श्वेत कमल पर मया विराजे हाथ में इनके वेना साजे अन्य हस्त पोस्तक और माला सब जीवों में वाड़ी डाला मा ने किया भुंहा का वंदन अस्तुति कर्के किया भिनन्दन दिया ग्रम्हा ने सरस्वतिना सब्क लोग है मा का धान मा देती है कला स्वर्व्यान मुर्ख विजिस से बन विर्वान जो मा का निस दिन कर पार उनको मिलता मा का साज ब्रंध वेंद्या को देने वाली माही काली माही कराली जिन पे होती है माता सहार भक्तो माता सरस्वती को भगवान ब्रह्मा जी की पत्नी माना जाता है एक बार की बात है सरस्वती माता को एक अनुस्ठान में पहुचने में देर हो गई और ब्रह्मा जी को ये महत्वपुर्ण अनुस्ठान समय पर करना था इसलिए उन्होंने गायत्री नामक स्त्री से शादी रचाए और अनुस्ठान करने बैट गए तभी वहां सरस्वती मा आ गई जब मातर सरस्वती को शादी की बात पता चली तो वह निराश और प्रोधित हो गई उसने ब्रह्मा को श्राप दिया ताकि मनुष्य फिर कभी ब्रह्मा जी की पूजा न करे हिंदू धर्म में पाई जाने वाली अधिकांश परंपराओं का यही मामला है जबकि त्रिमूर्ती के विश्णू और शिव और अन्य देवताओं की पूजा की जाती है ब्रह्मा की पूजा नहीं की जाती है भले ही वह ब्रह्मान के निर्माता है बाद में माता को पश्चाताप हुआ तो उन्होंने कहा कि जहां वे अनुस्ठान करने बैठे थे बस वही उनकी पूजा होगी भगतो इसी कालन से पूरे संसार में ब्रह्माजी का एक लौता मंदिर पुषकर में है जहां उनकी पूजा अर्चना होती है बोली सरस्वती माता की जैरे पुषकर शेत्र में ब्रह्माजी को करना था सरस्मय अनुस्ठान सरस्वती नहीं पहुच पाएंगे इसका हुद को हो गया माई तब ब्रह्मा ने गायत्रे मा से यग्य हे तु है शादी रचाई पता चला जब शार दमागो तो ना अदू से वो भलाई दिया शाप फिर ब्रह्माजे को होगी नहीं अब कहीं भी पोजा सुनो है ब्रह्मा मंदर आपका तुषकर छोड़ना होगा दूजा इसलिए संपूर्ण जगत में एक ही मंदर का है वर्ना कुषकर ही बस एक जगर है जहां होता है अम्भा पूजन भक्तो महा कवी काली दास को अपने ज्यान का घमंड हो गया था और खुद को सबसे विद्वान समझने लगे थे एक दिन वे यात्रा कर रहे थे दो रास्ते में उन्हें प्यास लगे उन्हें एक कुवा दिखाई दिया हुए पर एक महिला पानी भर रही थी काली दास ने उस महिला से पीने के लिए पानी मागा महिला ने कहा कि पहले अपना परिचय दीजी उसके बाद मैं आपको पानी दूगी काली दास अपने ग्यान के घमंड में डूबे हुए थे उन्होंने खुद नामना बताए हुए कहा कि मैं एक महमान हूँ महिला ने कहा कि ये तो सही नहीं है संसार में दो ही महमान है एक धन और दूसरा यौवन ज्यान की ये बात सुनकर कालिदास हैरान हो गए उन्होंने कहा कि मैं सहनशील हूँ महिला बोली कि ये भी σही उत्तर नहीं है इस संसार में सिर्फ दो ही सहनशील है पहली धर्ती है जो हमारा बोच उठाती है दूसरे सहनशील पेड़ है जो पत्थर मारने पर भी फल ली देते है काली दास को समझ आ गया कि ये महिला कोई विद्वान है उन्होंने कहा कि मैं हठी हूँ महिला बोली कि आप फिर गलत बात कह रहे हैं संसार में हठी भी दो ही हैं नाखुन और बाल बार बार काटे पर भी फिर से बढ़ जाते हैं ये बाते सुनकर कालिदास ने अपनी हार मानी उन्होंने कहा कि मैं मुर्ख हूँ मुझे शमा करे, महिला ने कहा कि तो मुर्ख भी नहीं हो, क्योंकि मुर्ख भी दो ही है एक राजा जो बिना योगता के भी सब पर राज करता है दूसरे मुर्खे हैं दरबारी, जो राजा को खुश करने के लिए गलत बात पर भी जूटी प्रसंशा करते इस बात के बाद कालीदास महिला के पैरो में गिर पड़े, तभी महिला ने कहा कि उठो पुत्र कालीदास ने उपर देखा तो वहां मा सरस्वती खड़ी थी देवी सरस्वती ने कालीदास को सीखती कि तुम्हें अपने ज्यान का घमंड हो गया था और मेरी भक्तो को इस बुराई से बचना चाहिए इसलिए मैंने तुम्हारा घमंड तोड़ा है कालीदास ने देवी सरस्वती से शमा मांगी और संकल्प लिया कि अब से वे कभी भी घमंड नहीं करेंगे बोले भक्तो सरस्वती माता की जै एक समय की बात है भर तो कालीदास थी कभी महार उनको ग्यान का हुआ घमंड खुद को समझ सबसे विद्वार एक दिन कर रहे थे यात्रा रास्ते में लगी उनको प्यास देखा कुए पचो महिला को आगर जब से उनके पास कहा है माते पानी पिला दो अध्रत कंट्र कुद्रत करा दो कहा महिला ने परचे दिजिये उसके बाद ही पानी दिजिये जेत न पाय करके शास्त्राट फीका पढ़ गया उनका ग्यार हाथ जोड कर मांगी शमा फिल्द जबू अमनको मा का भाई इसलिए भक्तों कभी घमंड नहीं करना चाहिए भक्तों वसंत रितु में मानव तो क्या पशु पक्षी तक उल्लास भड़ने लगते हैं यो तो माग का पूरा मासी उत्साह देने वाला होता है पर वसंत पंचमी का पर्व हमारे लिए कुछ खास महत्व रखता है इस दिन मा शार्दे की पूजा कर उनसे ज्यानवान विद्यावान होने की कामना की जाती है वहीं कलाकारों में इस दिन का विशेश महत्व है कवी, लेखक, गायक, वादक, नाटकार, रित्यकार अपने उपकर्णों की पूजा की साथ मा सरस्वती की बंदना करते है बोली भक्तों सरस्वती माता की जै सरस्वती को कहते बागेश्वरी देती स्वर कला विद्यादार सरस्वती के जो भक्त है होते उनको मिलता यस सम्मार सरस्वती है संगीत के जनने देना इसका है पहचार हंस की करती है ये सवारे मार्था के महिमा है महार सरस्वती है वेदों की दात्री शास्त्र बीन का करती बखार सारे का मना पुर्ण हो जाती जो करते माता का ध्यार ओम्शी ही सरस्वति नमह माता का यही मूल है मन्द होते उन पे विशे शिक्र पाजों घर में रखते सरस्वति अंद रिग वेद में देवी सरस्वती को मनुष्य की बुद्धी ज्यान और मनुव वित्यों का सन्रक्षक माना गया है देवी सरस्वती की गुणों को चितना समझो उतना कम मालूम पड़ता है मा सरस्वती का प्रकार्टि मागमा के शुक्ल पक्ष की पंचमी को हुआ था इस वज़ा से हर साल सरस्वती पूजा होती है इस तिती को वसंद पंचमी और श्री पंचमी भी कहते है मा सरस्वती को मा शार्दा, भगवती, विर्णा वादनी, बागदेवी, बागिश्वरी, आधी नामों से पुकारते हैं उनको पीला रंग प्रिय है इसलिए वसंद पंचमी पर सरस्वती पूजा में पीले वस्त्र, पीले फून, पीले रंग की मिठाईं आधी चड़ाते हैं प्रेम से बोली सरस्वती माता की जैन बात करूस माता का जिन से मिलता ग्यान बिन उनके जग कुछ भी नहीं है गुणों की खार अज्यानी को ग्यान है देती मुख में बास हमेश विद्यादाती है मर्या हरती हर दम है कलेश विद्यादाती मात है सरस्वती रो मात विद्यादाती मात है सरस्वती हो मात जग तो ब्रम्भ ने रच ही दिया पर निकवानी नमोन मिध्या वचन की होड मची दुनिया ही डवडो कर रचना तब ग्यान की हाथ कमण सरकार क्यान की देवी ठेपट वूई करने जग का उधार विद्यादाती मात है सरस्वती हो मात विद्यादाती मात है सरस्वती हो मात बीना वेद माला हात में अतिशो भित है रूप जैसे जग प्रकाश से जगमत पुख पर ऐसा धूप वेद पुराण में वर्णत है मां का ये स्वरूप जिन से जिभा चंचल है ना जिभा मुक्चूप ए जिद्यादार्थी मां ए सरस्वती रूमां ए जिद्यादार्थी मां ए सरस्वती रूमां सत्य निवासिन मैया का है उच्छ अस्पान बिन उनके ना जग चले दुनिया मुल्ख समां मुलत ग्यान की देवी है बिनाधार्णी नां जोपा लीता है उन्हें मन जाते है हर कां ए जिद्यादार्थी मां ए सरस्वती रूमां ए जिद्यादार्थी मां ए सरस्वती रूमां करूम विनती कर जोरे सब पे रखना घ्यान हम बालक अग्यानी माता करना तुम कल्यान तुम बिन जग न दिन चर्यां ना चाना धो सद बुझी तुम दाती हो हो ग्यान का रूप ए जिद्यादार्थी मां ए सरस्वती रूमां है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा हर घर जो निवासनी हर वालक में विद्वान जो तुम्हे पाना चाहे है देती तुम अस्था पूजा पाठ भी मैया के निशित दिन है खास बसंत पंच में सभी मनातिक करते है उपवास है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा ज्यान चेतना मा से मिलता माता है परिपून माता मैं तुम से यह चाओ यान प्रशाद का चुण जिभा पर तुम वास करो मा करो यान की माँ धर्म दसे ना कभी हमें घेर न कोई पाप है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा सुर संगीत की देवी तुम हो तुम ही मंत्र में बुण जो जब ताओ मैंग कभी कर देती हो ये पुण राज हंस पर शोबित माता अजब है मेठा माँ हर वालक बस तेरा चाहे सपल होने का चाह है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा मा शार दे वीना वालिक उस तक धार्णिना जो तुम को है मन में बसाता सुंदर दे पर ना ना कोई डर उसको सताई करे न कोई निराश घर में की रक्षक तुम दे वीवा बस तेरा है आश है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा है विध्यादा की माँ है सर्ल सुती रूमा स्वेत वर्ण चंदा साचम के सर पे मपट अधभूत ज्यान की देवी तुही हो मैया हम सब तेरे सपूत विद्यादाती ज्यान की देवी इतना कर उपकार मेर मल मन मेरा रहे सदा ज्यान का भर भंदार है विद्यादाती माँ है सलश्वती रो माँ है विद्यादाती माँ है सलश्वती रो माँ ब्रम्हा विष्णु आदर करते हर पल है हर गम्ण। सकल मनूरत पूरा करते डरता मासे अधर्म। हे कल्यादी अरज है मेरी चाहो बस मैं ग्यान। पूरा कर दे माँ शार दे सारे ये अर्मान। है विद्यादाती माँ है सलश्वती रो माँ है विद्यादाती माँ है सलश्वती रो माँ देव दुलारी आप हो माता अरपन है ये भाव मुख की वाली हर मिठास से रुके ना मेरी नाव उस तक धार निखास है तेरी रचना सब चरतार करता तो बस तुम ही हो माता मुझे ग्यान का स्वार ए विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा ए विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा भग्द तुभें बुलाए माता कलम के था मनों डोर अज्यानी बालक हो माता शब्द चयन कमजोर ना कोई आशा है जगत से चारो रंधियाद शब्द की भाशा से लडू कलम मेरा हथियार है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा कभी जो मेरा मन वचलत हो गलत हो मन की चाँ बेनाधारनी कलम की देवी तुम ही दिखा रारा हो सत्य अहिंसा पथ पर लाना डालक वेद्या विवेक स्वच्ष हो सारे मन के इरादे काम करू सब नेक है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा हर पुराण हर छंद में तुम हो तुम ही हो कविता पाठ ग्यान की धारा तुम ही से बहते तुम ही ग्यान की हाठ विणा धारणी सुर में सरगब ताल में ताल नेक ले धारा है तुम ही से मया तुम ही से साए टेक है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा प्रजापती स्वयं भूवनों सबतरशी सत्काम तुम से जुड़ा है धर्म यहां तुम ही सेन का ना विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा घर मेरे तुम वास करो डसे न कोई दुख है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा मही मा तेरी जितने कहूं लगे है मैया थोर शिवहर पोजी लिखे ये वान यान की कर दो भार प्रकाश पूंज हो तुम ही विवेग की आशार विश्वाश हर शन तेरा ही वरण अज्यान की करती नास है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा चर्ण कमल में रख लो मैया मिन ते भाव है मोर ज्यान की देवी हो मैया ज्यान हाथ तेरे डोर हर पल हर दम बस ये चाव नए बने सब में तेरी कड़ जब जोड पिरों बन जाए एक गीत है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा श्री गडिश की पूजासन में माता तेरी विशेश दुनिया करती तेरे अराधना हर दम और हर मेश लाभ की देवी तयावती तो तुमसे है कणकण तेरे बिना ना कोई पल हो ना हो कोई छण है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा है विध्यादाती मा ए सर्श्लती रोमा कमल धारणी है माता तुम छेड़ दुबीना की राग बंद विवेक खुल जाए खुले भक्त के भाग्य कर जोरी करू अरजब मा मही मामा की महान विध्यादी बन सब गोहराए देदो ग्यान का दान है विध्यादाती मा है सर्श्लती रोमा है विध्यादाती मा है सर्श्लती रोमा हर वाद के बंधन तुम से विणा चाह सितार राग राग नी रोचक रचना गीत संगीत प्रकार तुम मिन माता सब अधोरा शब्त हो चाह सहेट तेरे आशीस सब संहब है नाटक नाट्यानेत्य है विध्यादाती मा है सर्श्लती रोमा है विध्यादाती मा है सर्श्लती रोमा तुम ही माग हो इस जीवन की सुगम राह विशान अचेत वस्था की जेतना यान रूपित मढाल आओ माता कर जग में जग को राह दिखाओ भटका राही राह निहार राह की राज समझाओ है विध्यादाती मा है सर्श्लती रोमा है विद्यादाती माँ है सरस्वती रुमा ओम जे सरस्वती माता जे जे सरस्वती माता सद गुण बेभव शानिनी प्रिभुबन विख्याता ओम जे सरस्वती माता सद गुण बेभव शानिनी प्रिभुबन विख्याता ओम जे सरस्वती माता चंद्रवदनी पद मासिनी रुति मंगल कारी रुति मंगल कारी सोह शुभ हंस सवारी अतुल तेज धारी ओम जे सरस्वती माता बाए करमे वीडा दाए करमा लाए करमा लाए शीष मुखट मनी सोहे गल मुतियन माला ओम जे सरस्वती माता देवी शरण जो आए उनका उधार किया पैठी मंधरा दासी रावन संहार किया ओम जे सरस्वती माता वेभ्या ग्यान प्रदाईनी यान प्रकाश भरो मुह अग्यान प्रकाश भरो मुह अग्यान ती मिरका मुह अग्यान ती मिरका जद से नाश करो ओम जे सरस्वती माता धूप दीप पल मेवा मा स्विकार करो ग्यान चक्छूदी माता जद निस्तार करो मुह अग्यान प्रकाश भरो मा सरस्वती की आरती जो कोई जनगावे हितकारी सुखतारी ज्यान भाती पावे ओम जैसर स्वती माता जनकर जननी पाद्मरज निजमस्तक परधरी बंदो मातो सरस्वती बोधिवन देंदातारी पूर्ण जगत में व्याप्त तव महिमा में तनन्तू दोस्ट जनों के पाप को मातो तू ही अब हल तू जै श्री सकल गोधी बल रासी जै सरवग्य अमर अविनाशी जै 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 दिना कर धारी करती सदा सुहंस सवारी रूप चतुर भुज धारी आता सकल वेश्व अंदर वे ख्याता जब में पाप बूधी जब होती तब ही धैन की बेखी जोती तब ही मातों का निज अवतारी बाब ही न करती महतारी वालमी के जीते है त्यारा तब प्रसाद जाने संसारा राम चरित जो रचे बनाए आद कवी के पद्वे पाए काल दास जो भए पे जाता तेरे के पादर श्टी से माता तुल सी सुर आगे पे द्वाना भए और जो ग्यानी नाना तिन्धनार रहे ओ अब लंबा ये वल कृपा आपकी अंबा करहु प्रिपासो ए मातो भवानी दुखित दीन ने जदा सही जानी तुत्र करही अपरा धब होता तेही ना धर इचत माता राखु लाज जननी अब मेरी विनर करऊ भाती वहू तेरी मैं अनाथ तेरी अब लंबा क्रिपा करऊ जै जै जग दंबा मधु के तब जो अति बनवाना बाहु योद विश्णों से खाना समर हजार पाँच में धोरा फिर भी मुख उनसे नहीं बोरा मा तु सहाए तिल्हत ही काला मुधी विपरत भई खल आला पीद मित्यों भई खल केरी गुर्व हु मा तु मनोरत मेरी चंड मुंद जो थे बेठ्याता शनम हु संहारे उनमाता रत बीज से समरत पापी सुर्मन हिदय धरा सब कापी काटि उसे रज में कदले खंबा बार बार बिन वउं जग दंबा जग प्रसेत जो शुम्धन शुम्भा शनमे बाधिता ही तु अंबा भरत मा तो गुधि पेर उजाई रामचंद्रवन वास कराई एही विद्रावन वध तो किहा सुर्मन मुण सब को सुख दिहा को समरत तब यश गुण गाना निगम अनादी अनन्त बखाना विष्णु रूद्र जस कहिन मारी जिनकी हो तुम रक्षाकारी रत गंत का और शताक्षी नाम अपार है दानव भक्षी दुर्गम काज धरा पर की हा दुर्गा नाम सबन जगनी हा दुर्ग आदी हरनी तुमाता क्रिपा कर वो जव जव सुख दाता दिप को पित को मारन चाहे गानन में धेरे में गनाहे सागर मध्य पोत के भंचे पति तु पॉन नहीं को संगे भोत प्रेत पाधाया दुख में होत रित्र अध्वा संकट में नाम जबे मंगल सब होई संशयस में करई ना कोई पुत्र हीन जो आतुर भाई सब छाड़ी कुझे यही भाई करे पाथे नित यह चारी सा होई पुत्र सुन्दर गुण इशा धूपालिक नैवेध चहावे संकट रहिक अवश हो जावे भर्ति मातु की करे हमेशा निकटना वैता ही करेशा बंदी पाथ करे सत बारा बंदी पाश दूर हो सारा रामसागर बाधि हे तुभवानी कीजित पादा सनिज जानी मातु सुर कांते तव अंधकार ममरो डोवन से रक्षा करहो परुन में भवकूत बलबुधि विद्या देहु मोही सुन हु सरस्वति मातु रामसागर अधाम को आश्रे तू ही देता तू झाल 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 45 झाल झाल